स्टूडेंट्स, इस मॉड्यूल में हम बात करेंगे Fallacies in Social Research. तो जो फर्स्ट फैलेसी है Social Research में वो है इकोलॉजिकल फैलेसी। अगर हम इसको डिफ़ाइन करें तो it's a kind of fallacy in which we on the basis of empirical observation develop a causal relationship at the individual level और at the sampling element level. इसको मैं आपको समझाता हूँ एक एग्जांपल देकर कि जैसे कि हम ये कहते हैं कि न्यूयॉर्क या कराची में जो है वो हाई क्राइम रेट है और एक शख्स जो है वो जॉन न्यूयॉर्क में रहता है या मुदस्सिर जो है वो कराची में रहता है। तो इससे हम अगर ये डिड्यूस करें कि जॉन जो है वो एक क्रिमिनल इंटेंट का आदमी है या वो उसने मेरी घड़ी चोरी की है, और दूसरी तरफ हम ये समझें कि मुदस्सिर ने जो है वो एक क्रिमिनल इंटेंट का आदमी है या उसने कोई चीज़ चोरी की है, तो ये इकोलॉजिकल फैलेसी है जिसमें हमने एक जो ओवरऑल सिचुएशन है उसको जनरलाइज़ करने की कोशिश की है इंडिविजुअल लेवल पे। और जो सेकंड फैलेसी है उसको हम रिडक्शनिज्म कहते हैं, जिसमें हम empirical observations are too low a level for the causal relationship that is stated. जैसे कि हम ये समझते हैं कि स्टीवन की जो है वो जॉब चली गई है और वो नई गाड़ी नहीं ख़रीद सकता, तो इसलिए हम ये डिड्यूस करें कि मुल्क में एक बड़ा ज़बरदस्त इकोनॉमिक रिसेशन चल रहा है। तो ये भी एक काइंड ऑफ फैलेसी है जिसमें हमने एक बड़ी ही जो है इंडिविजुअल ऑब्जर्वेशन की बेसिस पे एक जनरलाइज़ किया है इसको कम्युनिटी और सोसाइटी के लेवल पे। फॉर इंस्टेंस हम अगर ये कहें कि जो एक शख्स है जो लाहौर में रह रहा है जिसका नाम जो है नासिर है, और नासिर को जो है वो बुखार हो गया है और उससे ये डिड्यूस करें कि उसके आसपास रह बहुत सारे जो रहने वाले लोग हैं उसकी कम्युनिटी में, उनकी भी सेहत ख़राब हो सकती है या उनको भी बुखार हो सकता है। तो ये एक जो है एक फैलेसी है Social Research में जिसका नाम हम कहते हैं रिडक्शनिज्म। थर्ड जो फैलेसी है वो है spuriousness. Spuriousness is actually an unseen third variable in the actual cause of both the independent and dependent variable. यानी एक थर्ड वेरिएबल मीडिएट या मॉडरेट कर रहा है जो रिलेशनशिप है इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल का, और उसका हमें नॉलेज नहीं है तो उसको हम स्पोरियस रिलेशनशिप कहते हैं। जैसे कि इसको एक सिंपल एग्जांपल से समझाऊं तो हम ये कहते हैं कि hair length is associated with the TV programs. Those who have short hair they prefer watching football and those who have long hairs they prefer watching romance stories. तो इसमें जो असल वेरिएबल है वो जेंडर है, यानी जो मर्द हज़रात हैं वो जो है वो स्पोर्ट्स देखना पसंद करते हैं और जो ख़वातीन हैं वो जो है रोमांटिक स्टोरीज़ ड्रामास देखना पसंद करती हैं। तो इसमें हमने जो थर्ड वेरिएबल है जो कि स्पोरियस वेरिएबल है इस स्टडी में उसको आइडेंटिफाई नहीं किया। तो इस वजह से ये एक स्पोरियस रिलेशनशिप है। तो हम इसके आगे क्वांटिटेटिव डाटा एनालिसिस में देखेंगे भी कि मॉडरेटर और मीडिएटर क्या होता है। तो ये तीन फैलेसीज़ हैं जो हम Social Research में करते हैं कि इकोलॉजिकल फैलेसी और उसके बाद रिडक्शनिज्म एंड then स्पोरियसनेस।